अगर दणा है नमस्कार आप सभी का 수वागत है आज हमारे साथ निरोग सडीट के और की लब लाइव सेशन में डॉक्टर साकेत कुमार और डॉक्टर अमरेंद्र कुमार पाठत जी हैं डॉक्टर साकेत अरुटिक Lal के मेर्यट wizard राची जारखंड और डॉक्टर अमरेंद जी वह भी अरिवेदिक ऑफिसर मेडिकल ऑफिसर राची जारखंड से हैं सर आप दोनों लोगों का बहुत-बहुत स्वागत है हम आज आप से कुछ बातचीत करना चाहेंगे अरिवेद को लेकर और जारखंड में आरिवेद के मौजुदा हालाद को लेकर और आप चुकी जारखंड सरकार के नुमाइंदे हैं और काम कर रहे हैं आरिवेद को लेकर तो हम जाना चाहेंगे कि क्या इस्तिती है जारखंड में आरिवेद को लेकर पहले के बरिश्पत सरकार का प्रग्रान और सरकार अपने चिकित्सार प्रदादिकारियों को, अपने अस्पटाल को, सही प्रकार से पहले के बरिश्पत काफी प्रिकास की ओड़ा किसर है और हम लोग जो सरकार सरकार करते हैं, उस पर समय समय पर सरकार को धान देती है, अवसधी के मद में पहले से जाइदे मात्रा में अब अब अबंटन भी मिलता है, रोगियों को निश्ट रूप से नियमित रूप से पहले से काफी मात्रा में दवाया मिलती है, सरकार द्वारा और हमें काफी पहले से अच्छा लगता है कि जब लोग यहां काम कर रहे हैं। बहुत बहुत अच्छी बात है। डॉक्टर साकेथ, अभी हमने निउस्पेपर में खबर पढ़ी कि ज़ारखंड में स्वास्त के दिरिष्टिकों से काफी परिवर्तन आया है, बदला हुआ है। और वो बिहार वगरे जहां उसमें गिरावट दर्ज हुए है, वहीं जहारखंड में स्वास्त के शेतर में उलिखनी प्रगती हुए है। उसका रैंकिंग बढ़ा है। आपको क्या लगता है इसमें अरिवेद और आयुष जो विभाग है, उसकी कितनी अहां भूमिका रही है। अर्वेद की भूकात काफी बढ़ी है अहां भी, लोग का विमान पढ़ा है। पहले ही प्रग्षा लोग में ऐसा बदलावा है कि हम अर्वेद से जुड़ें, अर्विदी दवास से कस्वर करें, आयुष को अपनाएं, ताकि शाट फ्रग से बचा जासे। क्योंकि मेडिकल सार्च से ट्रेटमन लेने से लोग को शाट फिट बहु ज्यादा है। इसके लोग अब समझ में आ रही है पाती है। और हमाओ रिसर्च की कमी है अभी अर्वेद में, इस पर रिसर्च होना चाहिए। मेडिशिनल पर रिसर्च होना चाहिए। कमी तो है अभी, बहुत कुछ करने का है। इसपर जोड़त अविडियों के लिए, तो आगे कैसे उसको अच्छी करेंगे इसके जिए ध्यान देना होगा और सरकार दीरे जब द्यान दे रही है इस पर लेकित सबसे बड़ी है कि हम लोग की मैंन पवर की काफी करनी है मैंन पवर हम लोग बहुत कम है आगे में आईसमें इस पर त्याने रिगार सकता है जब मैंन पवर लेगा काँ हो करने में स्वाधिकत होती है और परियास सदत है कि कैसे हम लोग भी मोडर्न चिसाब करती के हाथी हम लोग भी उसमें अब्रतर हों जै बहुत अच्छी बात आपने कही है कमिया है लेकिन दूर की जा सकती है दॉक्टर हमरेंद्र आपसे एक सवाल है कि आईविवेद को लेकर बहुत कुछ हो रहा है आपने सुनाया कि आप बहुत सारे वेलनेस सेंटर भी खुलने वाले हैं जिसमें आयुष विभाग की बातपुन बोमिका होगी लेकिन यह सारी जो चीजे हो रही है वो गाउं तक जारकन के गाउं तक पहुंच रही है या नहीं और वहां के लोगों को लाव मिल रहा है य अच्छा है और आपको यह बताते हुए हमें हर सो रहा है कि जारकन्ट की जो भागोलिक इस्तती है और यहां के जो मूल निवासी है उनमें प्राय अधिकांस जो इस्तती है चिकित्सा के लिए वो आडवेद को ही अपनाते हैं उनकी जो अपना दिन चरिया है वह बिलकुल आडवेद के अनुसार ही है उनका जीवन चरिया उनका रितु चरिया उनका रहन सान संप्वर्ण रूप से अडवेदा अनुसार ही है भले ही हम अगर आपके प्रस्ना अनुसार ज़िस सरकारी रूप में हम भले गाउं तक पहुंच पाए हो या नहीं पहुंच पाए हो य जो कुषल और बैद हुना चाहिए या इस्टिप्सटिजियों जो इंस्टिटिफसेथ वह नहीं अबलेबुल हूँ लेकिन नभी इस्टिफिन जो चिक्तिशक हैं जो पारंपडिक हैं वह बिल्कुल और बिल्कुल आररवेद काई ठीडम गाए औरु बहुत अच्छी बात है हमने सुझा है जारकंड में जारकंड में प्रेट पौदे बहुत है और लेकिन यह है कि जैसे उत्राखंड बहुत आगे गया है अरुवेद में वहां पर बहुत सारी कंपनियां भी है जो जड़ी बूटियों के माद्नियम से अरुवेदिक दबाएं बनाती है लेकिन जारकंड में मेरे ख्याल से इसको लेकर बहुत कमी है उस तरह के यूनिट्स नहीं है क्या कमी मानते है कैसा क्यों नहीं है जबी NMPV के तरज पे जारकंड सरकार स्टेट मेजिसनल प्लांटेसनल बोर्ड का गठन यहां कर लिया गया है जारकंड स्टेट मेजिसनल प्लांटेसनल बोर्ड के तरज पे अब वहां पे गठन हो गया है यहां लोगों को उसमें रेश्टेसनल कराने के लिए प्रिदित भी क्या जा रहा है अब ग्रहों में ज कि रो सरकार उसमें अपना एक अंधान, निचित अंधान जो भार सरकार से बैद, उसे उप्लब्द कराए जाएगा, और उसे भी जिसले प्रांट जो है, उसका उसकी केटी कराई जाएगी, काफी मात्रा में जो वो ग्रामी चेत्र में अरवेदी के दवार को प्योग करते है और आपने कहा ही है अभी इस वात को आपको फ्रेंग मांते हैं, कि जारखन जो है और सभीयों से भरा परा हुआ है, पुड़े प्रदेश में और सरवाधी के अन्परांतों से अधिक यहां पर है, निच्या ही आने वाला समय अरवेद के लिए जारखन में जोड़ होगा ही इसा हम्यासा है और सरकार का निधान इस वर आपिस्ट बड़ा है विए धांजेगी, और हम्या असाई में पुर्ण विश्वास है कि एक दिन पुला समपुन देश में अरखन का नाव अरवेद को चलने में अरवेद को चलने में अभी जो है प्रतानमंतरी मोधी राची आ से लेते हैं? आयूस्ट डिपार्टमेंट जारखन्द विनास्ट्य योगा दिवस को अंतरास्ट्य योगा दिवस को तो प्रथम से इद पंचं था हमारा प्रथम बार्च मुना रहा है अच्छा रहा है प्रतु यह हमारे लिए इस वाहां की बाती इस वार मानिय श्र्पर प्रगता से लंगे तेसमें उसमें जिसको ढूं कारे हो मेरा तो खास करieza अधिग ए कुछ इसमें कोको इसमें में लगाया था उसमेंfil ex All right और मैं इसमें कि लगाताव, दस तालिख से लेकर और कुजे 20 तालिख कर नियमित रूप से लगणा इस काड़ को करता रहा और काफिया आना दी तुभा हैं हमें ही नहीं हुआ हैं वे लगता हैं किया है आर्वेद के लोगों के साथ-साथ जहारखंड के आउन के लिए काफी यह कृति काड़ी हुआ है और कापर उनके मान और सम्मान में कापी प्रतिष्ठा पुर रंग से इस पर यह काड़ हुआ है और आने वाला से यह कापी आधियार रहेगा अच्छा मेरे एक आखरी सवाल है आप दोनों लोगों से कि जारकर्ण में चीजें हो रही है बहुत पर भी है जारखंट के दिश्टी कुन से आप किन चीनोतियों को सबसे जादा मानते हैं जो अर्वेद के लिए भी आने वाली है अर्वेद करने में इसके संबर्धन में इसके समारने में हर चीज में इसके पोसल में इसके पुर्चाहन में हमारी भूंका होती है इसलिए सरकारी अस्तर्प में तो मैं इसको कदाई सुकार नहीं करूंगा कि इसमें सरकार की प्वेक अताही है लेकिन यह हमें निसी तुप सचाहूंगा कि वह हमारे माध्यम से हमारे सरकार के माध्यम से और जो हो पाएगा वो सरकार इस पर करेगी हम लोग समय समय पर बताते रहेंगे और इस पर करते रहेंगे हाँ कुछ कम्या जरूर है जिना जिसी बगारे सिरिया डॉक्टर साके जी ने बताया है और हम चाहते है कि इनको इस पर जाल जाल काड़ी भी है क्या हमको भी दिकत है इस पर इत्तमाई दर्स पर यह करवा चाहेंगे बताना चाहिए जैसे अभी हाल में नहीं तो प्रगाम चाहिए है निस्नल से मिला है जी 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 एक सो एच टाल्ठी कुलने कि इसमें बहुत परतास हैं लोग लगे हुए हैं 25 हेच थेयल्ठी कौन अच्टनिस एंटर को अश्टर्रिस करना है जल्दी बाजी में करना है, तो इसमें हम लोग नवे हुए हैं, और सबसे बड़ी सुदूर कौन चले जाएए, जहां पर पहुचना मुस्की टॉफ है, तो कहां का पहारी दा का है, टॉफ तो है ही, लिए वहाँ पर एक अंधिविश्वास, बहुत लोग अंधिविश्वास कारण जाड़तों के सब, तो उसके लिए हम लोग प्रदिश कर रहे हैं, कि इसे आयड दे रहे हैं, हम लोग की विश्वास इस पर मत किजिए, विश्वास पर मत जाहिए, आप अपकों दबा की जो है, बिमारी है, तो दबा की जोद है, जाड़ने पूरे से कुछ होगा न पढ़ेगा और बुची पढ़ेगी आर्युवेद के प्रतिश चादा, कि हम इधर उतर ये कारण नहीं भढ़के अंतरिश प्रयास में और सही ठीक्मेंट हो उनका, हम लोग का रही प्यास है, और हम जिसे मस्ते हैं कि हम लोग इसमें सफल भून है, मेरी शुब कामनाय है, निरोग स्टीट के शुब कामनाय हैं कि आप अपने प्रयास में सफल हो और चारफंड आर्युवेद को लेकर बहुत आगे जाए, अंतराश्टी अस्तर पर उसका नाम हो और आर्युवेद, जै आर्युवेद हो, ठीक है निरोग स्टीट को अनों के तरफ सरी बहुत बहु झाल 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